फ्रेंट्स मेरे हाथ में आप जो यह liquid देख रहे हैं यह liquid हमारे plant की growth के लिए बहुत मदद करता है plant में फल और फूल लाने के लिए बहुत helpful liquid है और हमारे घर में सभी के पास यह उपलब्द हो जाता है इसकी बहुत ही कम quantity लगवग 2 ml से 5 ml तक की quantity में आप अपने garden में बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए आज मैं आपने वीडियो में इसको बताती हूँ कि यह क्या है और इसे fertilizer के रूप में आप कैसे use कर सकते हैं और gardening से जुड़ी कौन कौन सी समस्याओं में यह useful है तो मैं बता दूँ यह जो लिक्विड है यह विनेगर है विनेगर से आप सभी लोग परीचित होंगे आपके घर में उपलब्द होगा और यह विनेगर इसमें acidic acid पाया जाता है यह हमारे plant की मिट्टी को acidic करने का काम कर प्लांट होते हैं उनके लिए वर्दान है और यदि आप इसकी थोड़ी सी मात्रा भी प्लांट में डालते हैं तो आपका प्लांट बहुत तेजी से ग्रोथ करता है और बहुत अच्छी फूल आते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगी कि इसका किस तरह से आपको fertilizer बनाना है क्योंकि इसकी ज़्यादा quantity प्लांट को नुकसान करेगी इसमें acid होता है और यदि आप इसे सही तरह से सही मात्रा में प्लांट में यूज नहीं करते हैं तो यह हमारे प्लांट को जला भी सकता है इसके पहले मैं आपको इसके और भी फायदे बता देती हूँ यदि आपक पर चींटियां आती है वहां पर आप इसका इसप्रे करते हैं तो चींटियां दूर भाग जाती है साथ यदि गिलहरी चोटे-चोटे से इंसेक्ट आते हैं तो आप उनको दूर रखने के लिए इसको कॉट्टन बॉल में वेगो कर विनेगर को और उसको अपने गमले के प को इसके यूज से हटा सकते हैं लेकिन जब आप खर्पतवार हटाते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि इसका यूज आपको अपने में प्लांट पर नहीं करना है नहीं तो यह में प्लांट को नुक्सान पहुंचाएगा यदि केवल मिट्टी में खर्पतवार लगे हैं तो आप उनको इस विनेगर के यूज से एक स्प्रे के द्वारा चमकदार बना सकते हैं। तो आज मैं आपको फर्टिलाइजर बता रही हूँ यदि आपके गुलाब के पौधे में फूल नहीं आ रहा है या प्लांट के ग्रोथ रुकी हुई है तो प्लांट के मिट्टी की उपज़ा शक्ति बढ़ाने के लिए मैं इस विनेगर का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि प्लांट के मिट्टी का प्लांट के लिए काफी है इतने महीं आपका प्लांट बहुत अच्छी फूल देगा यह तो मिट्टी को एसे करने के बहुत सारे घरेलू तरीके हैं लेकिन यह काफी असरकारी तरीका है और बहुत आसानी से आप इससे अपने प्लांट में फूल पा सकते हैं इसके अलावा प्लांट की यदि पतियों में या टहनियों में किसी तरह के इंसेक्ट अटेक है तो इसको भी आप इस प्रे के द्वारा दूर कर सकते हैं लेकिन विनेगर का स्प्रे करते समय ध्यान रखना है कि आपको इसका डाइलूट ज्यादा करना है कंसेंट में फर्टिलाइजर देना है। के लिए मैंने लिए है एपल साइака डाली विन बहुत ही कंम मातर को भूनारे प्लाण को बहुत अच्छा डिखाती है। मैं यह दो मैं लिकुड लिया है, एक लिटर सादा पानी लिया है और उसमें बाइना है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इसके बाद इस पानी को आपको अपनी प्लांट की स्वाइल में डालना है पॉट की साइज की हिसाब से आप डालें महिने में एक बार डालें आप देखेंगे आपका प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है और प्लांट में धेरों फूल आ रहा है